उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में विपक्षी दल अब रोज़गार को चुनावी मुद्दा बनाने की कोशिश में है। समाजवादी पार्टी का कहना है कि यदि 22 में उसकी सरकार बनी तो सिर्फ़ आईटी सेक्टर में ही 22 लाख युवाओं को नौकरी मिलेगी। उन्होंने ज़ोर देकर कहा कि कुल नौकरियाँ तो इससे भी ज़्यादा होंगी। सरकारी और निजी क्षेत्र में भी इससे कहीं अधिक रोज़गार के मौके बनेंगे।
इंजीनियरिंग पास वाले बच्चे जो आज हैं उसमें वो लगभग साढ़े तीन हजार हैं जिन्होंने बीटेक की डिग्री हासिल की है, वो नौकरी कर रहे हैं। और इसके साथ साथ खुशी ये है कि जिले के आसपास के जो बच्चे हैं उनको भी नौकरी मिली है, चाहे वो लखनऊ हो, हरदोई हो, बाराबंकी हो। और इसके साथ साथ ट्वेल्थ पास कर करके जो आज कोर्सेज हैं जिससे वो नौकरी और रोजगार मिल सकता है, वो भी ट्वेल्थ पास करने वालों को ट्रेनिंग मिलती है, ऑन जॉब ट्रेनिंग है और उसके बाद ट्रेनिंग के बाद उन्हें नौकरी मिलना। ये एससीएल कैंपस केवल एग्जाम्पल है और मैंने कई और जो उदाहरण भी दिए समाजवादी सरकार में जिसमें नौकरी मिली और रोजगार मिला है लोगों को। इसलिए आज जब 22 तारीख है और समाजवादी पार्टी का जो नारा रहा 22 में 22 स्किल, नौकरी रोजगार संकल्प श्रृंखला में प्रथम संकल्प आईटी सेक्टर में, ये अभी सरकारी नौकरियों में कितने रिक्त पद हैं, पुलिस में कितनी भर्ती हो सकती है, वन विभाग में कितनी हो सकती है, या और जगह सरकारी नौकरियों की बात नहीं कर रहा हूँ मैं अभी, गैर सरकारी और कितनी नौकरियाँ आएँगी उसकी बात नहीं कर रहा मैं, और सेक्टर्स की बात नहीं कर रहा। केवल आज आईटी सेक्टर में आने वाले समय में समाजवादी सरकार बनेगी तो उत्तर प्रदेश के नौजवानों को 22 में जब सरकार बनेगी तो 22 लाख नौजवानों को उससे ज्यादा सीधा सीधा रोजगार से जोड़ने का काम और उस तरह के फैसले, उस तरह की पॉलिसी बनाने का काम समाजवादी सरकार में होगा। इसलिए नौकरी और रोजगार संकल्प श्रृंखला में पहला ये है आईटी सेक्टर में कि समाजवादी सरकार बनेगी तो 22 लाख बच्चों को इससे सीधा सीधा कैसे उन्हें नौकरी मिले, रोजगार मिले, उसके लिए सरकार काम करेगी। और जो पार्टी जिस सरकार में 18 लाख से ज्यादा लैपटॉप बांट सकती है तो 22 लाख रोजगार देने में और उस दिशा में काम करने में समाजवादी लोगों को समय नहीं लगेगा। इसलिए 22 का रोजगार के लिए आईटी सेक्टर के लिए केवल पहला संकल्प है कि 22 लाख नौजवानों को जो प्रोफेशनल होंगे, क्वालिटी जॉब होगा, एजुकेशन जो कर कर के इंजीनियरिंग करें, उनको नौकरी देने, रोजगार देने का काम समाजवादी सरकार में होगा, उस दिशा में काम करेंगे।
इसके एक दिन पहले ही कांग्रेस पार्टी ने भरोसा दिलाया था कि उसकी सरकार बनी तो कम से कम 20 लाख युवाओं को नौकरी मिलेगी।
जिस तरह से रोजगार की समस्या है, हम कह रहे हैं कांग्रेस पार्टी ने घोषणा की है कि हम 20 लाख रोजगार दिलवाएंगे, जिसमें से 8 लाख रोजगार जो आरक्षण के प्रावधान है उनके तहत ही महिलाओं को भी मिलेंगे। अब ये कैसे मिलेंगे, ये हमने यहाँ कहा है। हमें मालूम है कि रोजगार के विषय में और खास तौर से भर्ती के विषय में जो परीक्षाएं होती हैं उनका जो जो तरीका है, जिस तरह से उनको किया जा रहा है, जितने घोटाले हैं, जिस तरह से पेपर लीक किए जाते हैं, जिस तरह से परीक्षा देने के बाद वो परीक्षा रद्द की जाती है, इससे बहुत ही पीड़ा है नौजवानों में। इसीलिए एक पूरा सेक्शन इस भर्ती विधान में हमने डेडिकेट किया है इसलिए कि किस तरह से ये परीक्षाएं जो हैं, इनमें जो समस्याएं आ रही हैं, जो घोटाले होने, इनको दूर हम किस तरह से करेंगे।